हाय व्यूअर्स, मैं हूँ डॉक्टर प्रेम जी आयुर्वेदिक। देखिए, आज मैं इस वीडियो में आपको migraine pain को तुरंत दो मिनट के अंदर ठीक करने वाली बेहतरीन घरेलू नुस्खे के बारे में बताने वाला हूँ। ये नुस्खा है लगाने वाली नुस्खा है, जैसे कि ये माथे का ऊपर लगाने से माइग्रेन की पेन की समस्या तुरंत दूर हो जाता है। आपको कोई भी दवा, इंग्लिश दवा खाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा, उतना अच्छा काम करने वाली ये नुस्खा है। इस नुस्खे के बारे में आप जानने से पहले मेरी इस चैनल को आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, हाँ बेल आइकन को भी दबाइए ताकि मेरे नया वीडियो अपडेट पाने के लिए। देखिए, पहले आपको इसमें क्या-क्या चीज़ की ज़रूरत पड़ता है और इसके बाद इसे कैसा बनाना है और कैसा लगाना है मैं आपको बताएगा। देखिए, इसके लिए आपको चाहिए होता है ये है paan ki patte। देखिए, ये पान खाने वाले को ज़्यादा मालूम है। आपको सिर्फ ये एक paan ki patte लेनी पड़ती है, ठीक है। और इसके साथ आपको दूसरी लेनी है ये एरंड की तेल है, ठीक है, कैस्टर ऑयल। अगर आपको कैस्टर ऑयल अवेलेबल नहीं रहता तो आप कोई भी ऑयल ले सकता है, जैसे कि कोकोनट ऑयल या सरसों की तेल जैसा कोई भी अवेलेबल है आपके पास तो आप उसे ले सकता है, ठीक है। मैं अभी इधर आपको दिखाने के लिए मैं एरंड तेल को लिया है, ठीक है। अभी इसे कैसा बनाना है मैं बताएगा। देखिए, आप क्या करना है कि जब आपको ये माइग्रेन की हेडेक आ जाता है तो आप तुरंत क्या करना है कि ऐसी एक paan ki patte लीजिए। ये paan ki patte लेकर इसका ये जो ऊपर है, इसका ऊपर इस तेल को ऐसा लगाना है। देखिए मैं कैसा लगा रहा हूँ। ये बहुत अच्छा काम करने वाली नुस्खा है माइग्रेन हेडेक के लिए। आधा सिर दर्द तुरंत दूर हो जाता है। देखिए, ऐसा इस तेल को paan ki patte का ऊपर अच्छा सा लगाकर क्या करना है कि इसे गर्म करनी पड़ती है। आप अगर चाहिए तो स्टव का ऊपर एक पैन डालकर पैन का ऊपर ऐसा रख के थोड़ा गर्म करके ये फोरहेड का ऊपर यानी माथे का ऊपर लगा सकता है, या नहीं तो आप ऐसा सिगर लाइटर को यूज़ करके भी इसे गर्म कर सकता है। देखिए मैं कैसा गर्म कर रहा हूँ। ये ऐसा गर्म करने से रिजल्ट जल्दी मिल जाता है, यानी ये आधा सिर दर्द तुरंत ठीक हो जाता है, ठीक है। ये आप ज़रूर इसे, इस पत्ते को ज़रूर ऐसा गर्म कर लीजिए। देखिए ऐसा दो मिनट तक ऐसा थोड़ा सा गर्म कर लीजिए। गर्म करके आप क्या करना है कि माथे का ऊपर यानी फोरहेड का ऊपर ऐसा लगा लीजिए, ठीक है।
देखिए ऐसा लगा कर देख लीजिए, आपको तुरंत दो मिनट के अंदर ये आधा सिर दर्द तुरंत ठीक हो जाता है। और चाहे तो और थोड़ी टाइम तक आप ऐसे रख लीजिए, आपको ये माइग्रेन की समस्या पूरी तरह दूर हो जाता है। आपको कभी भी ये माइग्रेन की समस्या आ जाता है, आप तुरंत ऐसा इस नुस्खे को जैसा मैंने बताया ऐसा लगा लीजिए, आपकी माइग्रेन की समस्या हो जाता है। आपको कोई भी इंग्लिश दवा खाने की ज़रूरत नहीं पड़ता है। ये paan ki patte migraine को ठीक करने में बहुत मदद करता है, ठीक है। और इस paan ki patte को यूज़ करके बहुत सारा बीमारियां को ठीक कर सकता है। मैं मेरी चैनल में आपको एक एक वीडियो बनाकर आपको बताने वाला हूं। तो आप अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि मेरी नया वीडियो अपडेट पाने के लिए। आपको इस वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कीजिए। इस वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।